दोस्तों, आज के वीडियो में हम icicibank के platinum chip credit card के features के बारे में जानेंगे, जिससे आप ये तय कर सकें कि आपको यह कार्ड लेना चाहिए या नहीं। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ लाता रहता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आइए icicibank के platinum chip credit card को डिटेल में जानते हैं इस चार्ट में। यहाँ जो चार्जेस मैं बताऊँगा उन पर जीएसटी अलग से लगेगा, जो 18% है। इस कार्ड को लेने पर कोई ज्वाइनिंग फ़ीस नहीं देनी पड़ेगी और इस कार्ड में कोई रिन्यूएबल फ़ीस भी नहीं देनी पड़ेगी। इस कार्ड में फ्यूल को छोड़कर रिटेल परचेजेस पर हर सौ रुपये स्पेंड करने पर दो रिवॉर्ड पॉइंट मिलते हैं और यूटिलिटीज़ या इंश्योरेंस की कैटेगरी में स्पेंड करने पर एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलता है। इस कार्ड में कलिनरी ट्रीट्स का बेनिफिट मिलता है, जिसमें भारत के 2500 पार्टिसिपेटिंग रेस्टोरेंट्स में डाइनिंग बिल पर कम से कम 15% तक का डिस्काउंट मिलता है। इस कार्ड से एचपीसीएल के किसी भी फ्यूल स्टेशन से फ्यूल लेने पर अगर स्पेंडिंग मैक्सिमम चार हज़ार रुपये तक हुई है तो ट्रांजैक्शन अमाउंट का वन परसेंट फ्यूल सरचार्ज में छूट मिलेगी। इस कार्ड के बिल को अगर ब्रांच जाकर कैश जमा करके पे करते हैं तो सौ रुपये तक का चार्ज लगता है। इस कार्ड की मदद से एटीएम से कैश विड्रॉ करते हैं तो पाँच सौ रुपये प्लस कैश विड्रॉन अमाउंट का टू पॉइंट फाइव परसेंट तक का चार्ज पड़ता है। इस कार्ड के यूज बैलेंस पर three point four zero percent per month तक का इंटरेस्ट देना होगा, जो एनुअली forty point eight zero percent तक होता है। इस कार्ड में इंटरेस्ट फ्री पीरियड अड़तालीस दिन तक का मिलता है। इंटरेस्ट फ्री पीरियड तभी मिलेगा जब प्रीवियस ड्यूज़ क्लियर होंगे। इस कार्ड में अगर बिल सौ रुपये या उससे कम का है और पेमेंट करने में लेट हो गया है तो कोई चार्ज नहीं कटेगा, लेकिन अगर बिल सौ रुपये से ज़्यादा का है तो सौ रुपये से बारह सौ रुपये तक का लेट पेमेंट चार्ज कटता है, जो अलग-अलग अमाउंट पर निर्भर करता है। इस कार्ड की लिमिट से ज़्यादा के अमाउंट का ट्रांजैक्शन करने पर, मतलब ओवर लिमिट करने पर, साढ़े पाँच सौ रुपये प्लस ओवर लिमिट अमाउंट का टू पॉइंट फाइव परसेंट तक का चार्ज पड़ता है। इस कार्ड में पेमेंट डिसऑनर होने पर पाँच सौ रुपये प्लस टोटल अमाउंट ड्यू का टू परसेंट तक का चार्ज देना पड़ता है। इसमें अगर आप कार्ड को रिप्लेस कर नया कार्ड बनाना चाहते हैं तो सौ रुपये तक का चार्ज पड़ता है। इस कार्ड में रेंट पेमेंट के ट्रांजैक्शन की प्रोसेसिंग पर ट्रांजैक्शन अमाउंट का वन परसेंट चार्ज लगता है। इस कार्ड से रेलवे काउंटर पर जाकर टिकट खरीदेंगे तो ट्रांजैक्शन अमाउंट का टू पॉइंट फाइव परसेंट चार्ज देना पड़ेगा। वहीं अगर रेलवे की ऑफिशियल साइट से खरीद रहे हों तो ट्रांजैक्शन अमाउंट का वन पॉइंट एट परसेंट चार्ज देना होगा। फॉरेन करेंसी की ट्रांजैक्शंस में जिस डेट को यह ट्रांजैक्शन होते हैं उस दिन करेंसी एक्सचेंज रेट कुछ और होता है और जिस दिन यह ट्रांजैक्शन सेटल होते हैं उस दिन करेंसी एक्सचेंज रेट कुछ और होता है। तो ऐसे में जो पेमेंट गेटवेज हैं जैसे Visa, Mastercard, foreign currency transaction fee लेते हैं, जो ट्रांजैक्शन अमाउंट के इंडियन करेंसी में कन्वर्जन के बाद कैलकुलेट किया जाता है। इस कार्ड में फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन फ़ी साढ़े तीन परसेंट तक है।
अब दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट features थे icicibank के platinum chip credit card के, जो मैंने आपको बताने की कोशिश की है। इस कार्ड में ठीक ठाक कैशबैक ऑफर्स मिल जाते हैं, इसलिए अगर आपका credit card का यूज़ ज़्यादा नहीं है तो आप इस कार्ड को ले सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.